Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम state quota Counselling की अपडेट के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से स्टेट के registration स्टार्ट हो गए हैं। मैं आपको इस वीडियो में काफी सारे States की अपडेट देने वाला हूं। साथ ही साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि जो MCC ने नया रूल अप्लाई किया है थर्ड राउंड में upgradation वाला, उससे Cutoff पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, कौन-कौन से कैंडिडेट को इसमें नुकसान होगा और कौन-कौन से कैंडिडेट को इसमें फायदा होगा। इसके साथ साथ एक नेक्स्ट के बारे में भी हम चर्चा करेंगे, जो AIIMS ने मॉक टेस्ट के लिए registration करवाया था उसके बारे में भी बात करेंगे हम। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं AIIMS के मॉक टेस्ट के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है, अभी आने वाले समय में नेक्स्ट Exam होना है और ये नेक्स्ट Exam पहले एनएमसी ने इसी नवंबर 2023 से स्टार्ट होने के लिए कहा था और इसका प्रोस्पेक्ट भी जारी हो चुका है। जो अभी फाइनल ईयर में स्टूडेंट्स हैं, mbbs कर रहे हैं, उनके लिए AIIMS ने मॉक टेस्ट के लिए registration भी स्टार्ट कर दिए थे और इनके registration की डेट भी ओवर हो चुकी है। तो अभी AIIMS ने उसी के regarding ये नोटिस दिया है। एनएमसी ने पहले ही नोटिस दे दिया था कि next exam next further order तक अभी पोस्टपोन्ड है, यानी कि आगे कब ये की जाएगी उसके लिए अलग से नोटिफिकेशन आएगा। तब तक के लिए नेक्स्ट Exam कैंसल्ड है अभी तक, यानी कि पोस्टपोन्ड है ये। तो जो मॉक टेस्ट लेना था AIIMS ने, उसके लिए ऑलरेडी registration हो गए थे, टू थाउजेंड रुपीज fees भी पेड करवा ली थी AIIMS ने, तो वो भी कैंसिल हो गया है। ये जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट mbbs कर रहे हैं उसके लिए ये मॉक टेस्ट होना था, तो ये जो मॉक टेस्ट है ये कैंसिल हो गया है और जो fees, registration fees two thousand हर एक स्टूडेंट ने डिपॉजिट किया था, जिन्होंने registration किया था, वो उनके अकाउंट में वापस रिफंड हो जाएगी जिस अकाउंट से उसने पे किया था। तो ये तो है मॉक टेस्ट के बारे में, नेक्स्ट Exam के बारे में। अभी हम बात करते हैं स्टेट वाइज अपडेट के बारे में। तो पहला अपडेट केरला स्टेट से है। केरला स्टेट ने अपना रैंक लिस्ट जारी कर दिया है। केरला स्टेट में जिन कैंडिडेट ने registration किया था, नीट स्कोर अपडेट किया था, उनके लिए रैंक लिस्ट जारी हो चुकी है, यानी कि केरला स्टेट में आपकी कितनी रैंक है इस रैंक लिस्ट से आप देख सकते हैं। इसकी वेबसाइट है C W dot Kerala dot G O V dot in पर जाकर के आप इसको देख सकते हैं, इस लिस्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं, अपने रोल नंबर इसमें चेक कर सकते हैं, अपने इसमें एप्लीकेशन नंबर और इसमें ऑल इंडिया रैंक के साथ में स्कोर के साथ केरला स्टेट में आपकी क्या रैंक है वो इसमें आप चेक कर सकते हैं और उस रैंक के अकॉर्डिंग आप Idea लगा सकते हैं कि आपको केरला स्टेट में कहां पर admission मिल सकता है। प्रीवियस ईयर की Cutoff से आप Idea लगा सकते हैं केरला स्टेट की रैंक से। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट है वो है त्रिपुरा स्टेट से। त्रिपुरा एक ओपन स्टेट है और इसके भी registration है वो जल्द ही स्टार्ट होने वाले हैं। इसकी मेरिट लिस्ट पब्लिश हो चुकी है, तो आप त्रिपुरा की वेबसाइट पर ये आप मेरिट लिस्ट देख सकते हैं। अब नेक्स्ट अपडेट लेंगे हम वेस्ट बंगाल से। वेस्ट बंगाल का भी 2023 के लिए MBBS BDS counselling के लिए शेड्यूल जारी हो चुका है। ये शेड्यूल आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं। W B M C C dot nic dot in की वेबसाइट पर आपको इस प्रकार का ये शेड्यूल मिल जाएगा, तो आप ये शेड्यूल देख सकते हैं यहाँ पर। अब ये जो शेड्यूल है इसमें जो registration स्टार्ट होने हैं राउंड वन के लिए, वो registration स्टार्ट होंगे 25 जुलाई से और 28 जुलाई लास्ट डेट रहेगी। Fees पेमेंट की भी 28 जुलाई लास्ट डेट रहेगी। Result इसमें आ जाएगा फिफ्थ अगस्त 23 शाम चार बजे बाद। तो ये वेस्ट बंगाल का शेड्यूल है। जो स्टूडेंट वेस्ट बंगाल की Counselling करना चाहते हैं वो ये शेड्यूल डाउनलोड कर दें और समय से अपना फॉर्म अप्लाई कर दें। नेक्स्ट जो अपडेट है वो तमिलनाडु स्टेट से है। तमिलनाडु स्टेट में जिन कैंडिडेट ने registration किया है उनमें जो माइनॉरिटी कैंडिडेट्स हैं या सीएमसी वेल्यूर के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है उनको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो इसकी वेबसाइट पर टीएन सिलेक्शन की जो वेबसाइट है तमिलनाडु की, उस पर आप ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो अपडेट है पुडुचेरी स्टेट से है। पुडुचेरी का registration एटीन्थ जुलाई 23 तक था, वो डेट एक्सटेंड करके 20 जुलाई 23 कर दी गई है। तो जिन कैंडिडेट्स ने पुडुचेरी में admission लेना है वो समय से अप्लाई कर दें। अभी बात करें हम आंध्र प्रदेश स्टेट की, तो आंध्र प्रदेश में अभी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी यानी कि वहां के डोमिसाइल कैंडिडेट के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। 20 से लेकर के 26 जुलाई 23 तक वहां लास्ट डेट है, registration कर सकते हैं। ये आंध्र प्रदेश स्टेट के लिए। तेलंगाना स्टेट के लिए भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के पहले registration किए जा चुके हैं। मैनेजमेंट कोटा के लिए इन दोनों States के अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं, यानी कि जो कैटेगरी बी और सी में कैंडिडेट आते हैं उनके अभी registration स्टार्ट नहीं हुए हैं। तेलंगाना में भी नहीं हुए हैं और आंध्रा में भी नहीं हुए हैं मैनेजमेंट कोटा के लिए। ये जैसे भी स्टार्ट होंगे आपको इन्फॉर्म कर देंगे हम। नेक्स्ट जो अपडेट है वो सिक्किम से है। जो Sikkim Manipal institute of medical sciences है उसका ये अपडेट है। उसके फॉर्म में अगर किसी कैंडिडेट ने न्यू registration करना है तो वो 22 जुलाई तक कर सकता है। जिन्होंने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए वो भी कर सकते हैं, और जिन्होंने नीट स्कोर अपडेट नहीं किया है वो 20 जुलाई 22 तक ये सब कर सकता है। उसके बाद में बिल्कुल भी ऐसा नहीं होंगे। नेक्स्ट जो अपडेट है वो जे एंड के स्टेट से है। जे एंड के की भी registration स्टार्ट हो गए हैं। इसकी जो लास्ट डेट है 23 जुलाई 23 रखी गई है। मिडनाइट तक आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जे एंड के की वेबसाइट पर आपको ये फॉर्म अप्लाई करना है। जे एंड के एक क्लोज स्टेट है, जे एंड के के डोमिसाइल कैंडिडेट ही यहाँ पर अप्लाई करेंगे। जो नेक्स्ट स्टेप आ रही है वो स्टेप है, जो अपडेट है वो हिमाचल प्रदेश से है। हिमाचल प्रदेश के भी registration हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं और इनकी लास्ट डेट है वो लास्ट डेट 25 जुलाई 23 रखी गई है और ये दोपहर 12 बजे तक है। और इसमें जो फाइनल कैटेगरी मेरिट लिस्ट आएगी 28 जुलाई 23 को आ जाएगी। first round की प्रोविजनल seat एलोकेशन थर्ड अगस्त को हो जाएगा, फाइनल Result फिफ्थ अगस्त को आ जाएगा।
और इसमें second राउंड का भी शेड्यूल दे दिया गया है। इसमें फ्रेश ऑनलाइन 13 से 16 अगस्त तक है और इसका seat एलोकेशन 30 अगस्त 23 तक हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप हिमाचल प्रदेश का भी शेड्यूल देख सकते हैं। अगर आप हिमाचल प्रदेश में admission लेना चाहते हैं तो उसका भी आप registration कर दें। हिमाचल में एक private कॉलेज है सोलन में, वो ओपन कोटा के तहत आती है, तो उसमें भी आप admission ले सकते हैं। नेक्स्ट जो अपडेट है चंडीगढ़ से है। चंडीगढ़ के भी registration स्टार्ट हो गए हैं। ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई 23 तक लास्ट डेट है इसकी, साढ़े पांच बजे तक आप application form सबमिट कर सकते हैं। चंडीगढ़ स्टेट के लिए जिन्होंने टेंथ इलेवन ट्वेल्थ चंडीगढ़ से किया है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और भी कंडीशन है, जो वहाँ सर्विस किए हैं उनके लिए भी कंडीशन है, डिफेंस पैरामिलिट्री के लिए भी वहाँ सीटें हैं, वो रिजर्व हैं। कौन-कौन से कैंडिडेट को ये सीटें मिल सकती हैं आप यहाँ देख सकते हैं इसकी वेबसाइट पर जाकर के। चंडीगढ़ चंडीगढ़ की जो Counselling करवाता है खुद चंडीगढ़ हॉस्पिटल medical college द्वारा ये Counselling करवाई जाती है, तो आप अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट डेट है अंडमान। अंडमान स्टेट के भी registration स्टार्ट हो चुके हैं। अंडमान के लिए जो registration की लास्ट डेट है ट्वेंटी एट्थ जुलाई 23 है और इसमें फाइनल मेरिट लिस्ट फर्स्ट अगस्त को आ जाएगी और इसमें second राउंड Counselling के लिए 27 को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वगैरह होंगे इसमें, और इसमें वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स का थर्ड से फोर्थ अगस्त तक का है और mop up की Counselling टेंथ सितंबर तक है, second राउंड की 27 सितंबर तक है, last date joining second round की फर्स्ट सितंबर तक है। तो अंडमान के जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वहां ये कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इसमें। अब बात करेंगे हम MCC का जो न्यू रूल्स आया है कि थर्ड राउंड में भी आप seat अपग्रेड कर सकते हैं, तो इससे कट ऑफ पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। मैं आपको यहां पर क्लियरली बता दूं कि इस रूल से कट ऑफ पर तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कट ऑफ पर एक परसेंट भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमने पहले भी ayush की Counselling देखी है, उसमें सेम रूल अप्लाई होता है और इस ayush की Counselling में कट ऑफ पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जितनी सीटें हैं उतनी कैंडिडेट्स हैं। seat उन्होंने पहले भी इस रूल से पहले भी उतने ही कैंडिडेट ने लेनी थी, उतनी ही सीटें थी, उतने ही कैंडिडेट थे, तो इससे कट ऑफ पर तो एक परसेंट भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन फर्क कहां पड़ेगा? फर्क वहां पड़ेगा, उन कैंडिडेट्स को इसमें फायदा हो जाएगा जो पहले second राउंड तक seat ज्वाइन कर लेते थे, रिस्क नहीं लेते थे बिल्कुल भी, उन कैंडिडेट को सबसे ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि mop up राउंड में अच्छी seat उन कैंडिडेट को मिलती थी जो रिस्क ले लेते थे। उसमें एक कॉलेज में कम से कम पांच से दस हजार रैंक तक का भी फर्क पड़ जाता था पहले। जिन कैंडिडेट्स ने second राउंड में seat ले ली वो mop up राउंड में नहीं जा सकता था, और ऐसा होता था कि second राउंड में एक अच्छी कॉलेज नहीं मिलती थी, लेकिन जो कैंडिडेट mop up राउंड में जाते थे उनको बहुत अच्छी कॉलेज मिल जाती थी। और जो second राउंड के कैंडिडेट थे उनको एक ये दुख होता था कि काश मैं mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर लेता तो ये seat मेरे को मिल जाती। अब वो पछतावा नहीं होगा उन स्टूडेंट्स को जो second राउंड में भी ज्वाइन करेंगे और वो mop up में उस seat को अपग्रेड करवा सकते हैं।
ऐसे कैंडिडेट को नुकसान होगा जो पहले रिस्क ले लेते थे, लास्ट राउंड तक जाते रहते थे कि कोई मिलेगी तो अच्छी कॉलेज मिल जाएगी, और संभवतः उनको लास्ट राउंड में अच्छी कॉलेज मिल ही जाती थी, क्योंकि मैंने बताया ना कि mop up में दस दस हजार तक किसी किसी कॉलेज में डिफरेंस रह जाता था अलॉटमेंट का second राउंड से mop up राउंड के बीच में, क्योंकि रूल ही ऐसा था कि जिन कैंडिडेट ने second राउंड में admission ले लिया, चाहे वो स्टेट हो चाहे MCC हो, वो आगे mop up में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता था। तो mop up में लिमिटेड स्टूडेंट आते थे, लिमिटेड स्टूडेंट आते थे, seat भी काफी आती थी और उन स्टूडेंट को अच्छी सीटें मिल जाती थी। अभी जो स्ट्रे है उसके बारे में क्या, तो स्ट्रे है उसमें बहुत कम सीटें आएंगी अब की बार, और जब स्ट्रे में बहुत कम सीटें आएंगी तो स्टूडेंट रिस्क नहीं ले सकता। स्ट्रे में ऐसे स्टूडेंट ही रिस्क लेंगे जो ये सोचेंगे कि या तो मेरा admission हो जाएगा या फिर मैं अगले साल के लिए अच्छी कॉलेज के लिए मेहनत करूंगा। जो बॉर्डर लाइन के स्टूडेंट्स हैं उनको ये सीटें stray vacancy round में मिलेंगी और वो संभवतः अच्छी seat ही उनको मिलेंगी। तो मैं आपको ये सलाह देता हूं कि स्ट्रे के लिए आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, आपको second राउंड में seat ज्वाइन कर लेनी है, उसके बाद आप थर्ड राउंड में इसका upgradation करवा लें। स्टेट में आपको अच्छी seat मिल रही है तो स्टेट में ज्वाइन कर लें। तो ये बातें जो मैंने आपको बताई हैं, ये मैंने प्रीवियस ईयर को जो ayush की Counselling है उनको देखते हुए सारी बातें बताई हैं, क्योंकि ayush में ये रूल पहले हुआ करता था और उसमें कट ऑफ पर क्या फर्क पड़ता था ये मैं भली भांति जानता हूं। और इसमें स्ट्रीम में क्यों आपको नुकसान है ये उसी के अकॉर्डिंग बता रहा हूं मैं आपको रिस्क लेने से। तो ये जानकारी मैंने आपको दे दी है। फिर भी अभी MCC के जो registration है आज 20 जुलाई से स्टार्ट होने हैं, हो सकता है ये ट्वेंटी फर्स्ट सुबह 10 बजे के बाद ही हो, लेकिन क्योंकि एनआरआई कन्वर्जन का जो मैसेज दे रखा है उसके अकॉर्डिंग मैं बोल रहा हूं। बाकी MCC ने तो शेड्यूल 20 का दे रखा है। तो जैसे ही ये registration स्टार्ट होंगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको ये स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिल करना है ताकि आपसे किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो, क्योंकि एक बार जब मिस्टेक हो जाती है फॉर्म फिलिंग में वो आगे बहुत बड़ा नुकसान कर देती है। और जब से चॉइस फिलिंग होंगी उसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे चॉइस फिल करनी है। साथ साथ वीडियो क्लोज करते समय आपसे एक और बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी ayush veterinary all india quota state की बुक available है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। पेड सर्विसेज हमने क्लोज कर दी हैं, पेड सर्विसेज बिल्कुल क्लोज हैं। तो ये जानकारी थी Counselling अपडेट के बारे में। नेक्स्ट अपडेट के बारे में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद। हाँ, जय हिंद तो मैंने कर दिया है, लेकिन इस चैनल को आपको सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि इस प्रकार की अपडेट्स हम लेके आते रहते हैं। हमारे चैनल पर आपको सारी अपडेट्स मिलेंगी। हो सकता है आप यूट्यूब के और कुछ वीडियो जो मनोरंजन के वीडियो हैं वो देखें, तो उसको छोड़ के अगर हाँ, हमारा वीडियो देखते हैं आप 10 या 15 मिनट का, हो सकता है वो आपके लिए काफी हेल्पफुल हो। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ में, फिर आपसे एक बार जय हिंद करता हूं। Thank you.